Shh. Shh. What are these?
Tomato.
Which color?
Tomato.
Which color?
Yellow.
Wow, high five. <laughs>
नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त संगीत बाजपेयी एक बार फिर से आपका अपने YouTube channel our green planet पर स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि किस तरीके से हम अपने घर में बेकार पड़ी हुई प्लास्टिक की बॉटल्स में ग्रो कर सकते हैं YELLOW GRAPES TOMATO। जी हाँ दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि किस तरीके से आप अपने घर में VerticalGarden तैयार कर सकते हैं। ये वीडियो उन लोगों के लिए बहुत ज्यादा यूजफुल होने वाला है जिनके पास गार्डनिंग करने का बहुत ज्यादा स्पेस नहीं है, लेकिन वो गार्डनिंग करना चाहते हैं। मोस्टली वो अपार्टमेंट में रहते हैं या फिर उनके पास बहुत बड़ी टेरेस नहीं है गार्डनिंग करने के लिए, तो आपको डिसअपॉइंट होने की जरूरत नहीं है। यहाँ पर आज हम ग्रो करेंगे YELLOW GRAPES TOMATO बेकार प्लास्टिक बॉटल में। तो यहाँ पर स्टेप बाय स्टेप सारी इंफॉर्मेशन मैं आपके साथ शेयर करूंगा, तो बिना स्किप किए हुए पूरा वीडियो देखिएगा और बिना लेट किए हुए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पर मैंने ली हुई है ये YELLOW GRAPES TOMATO की सीडलिंग। आज से तकरीबन एक महीने पहले मैंने इनकी सीडलिंग इस सीडलिंग ट्रे में करी थी और मैंने अपने बहुत से वीडियोस में आपको बताया भी है किस तरीके से आपको टमाटर की सीडलिंग करनी है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखे हैं तो आप वो मेरे पेज पे जाकर देख सकते हैं। तो यहाँ पर आप ये देख सकते हैं, ये मैंने एक ली हुई है 5 लीटर की प्लास्टिक की बॉटल और आज हम इसमें ही ग्रो करेंगे टमाटर के पौधे को। तो सबसे पहले हम इसको बॉटम से कट कर लेते हैं और कट करने के बाद ये कुछ इस तरीके से आपको दिख रही है। और दोस्तों, लटकाने के बाद ये हो जाएगा बॉटल का बॉटम पोर्शन, जिसमें कि आप देख सकते हैं कि मैंने ढेर सारे छेद कर दिए हैं ताकि हम जो भी पानी दें excess water immediate drain out हो जाए। आपकी इस बोतल में पानी बिल्कुल भी रुकना नहीं चाहिए, क्योंकि अगर आपकी बोतल में पानी रुक रहा है तो आपके ये पौधे कुछ ही दिनों में खराब हो जाएंगे। और ये बीच में मैंने एक आयरन की पाइप गर्म करके ये बीच में मैंने होल कर लिया है और इसमें ही आज अभी हम अपने टमाटर के पौधे को ग्रो करेंगे। और आप देख सकते हैं कि साइड में भी मैंने ये स्क्रू ड्राइवर गर्म करके ये होल कर लिए हैं, टॉप पर मैंने ये होल किए हैं, इसकी हेल्प से अपने पौधे को टांगेंगे। और जो आप ये बीच में साइड में आप देख रहे हैं छोटे-छोटे होल जो मैंने स्क्रू ड्राइवर से किए हैं, ये मैंने इसलिए किए हैं ताकि अंदर बहुत ज्यादा मॉइस्चर, बहुत ज्यादा नमी क्रिएट ना हो, उसकी वजह से हमारे ये पौधे खराब हो जाते हैं। तो इसलिए आप ये छेद कर लें तो इससे आपका पौधा और अच्छे तरीके से, हेल्दी तरीके से ग्रो करेगा। और याद रखिए, जब आप टमाटर के पौधे को ग्रो कर रहे हैं इस मेथड से, तो आपका विंटर सीजन स्टार्ट हो जाना चाहिए और आपके एरिया का वेदर टेम्परेचर 15 से 25 डिग्री के बीच में जब वेरी करता है तो नवंबर दिसंबर के महीने में आप इस मेथड को ट्राई कर सकते हैं। तो अब जो हमें दूसरा काम करना है वो ये करना है कि हमको सबसे पहले अपने इन टमाटर के पौधों को सीडलिंग ट्रे से निकाल लेना है और उसके बाद इसकी रूट को साफ करना है। और इसकी रूट को साफ करने का सबसे आसान तरीका है कि आप थोड़ा सा पानी लें और उसमें थोड़ी देर के लिए अपने इन पौधों को छोड़ दें, तो उससे इनकी रूट बिल्कुल साफ हो जाती है और इनकी रूट डैमेज भी नहीं होती है, जिसकी वजह से आपके पौधे के लगने के चांस बढ़ जाते हैं।
तो दोस्तों हम बात करते हैं पॉटिंग मिक्स की। तो यहाँ पर मैंने बेसिकली तीन चीज़ों को इस्तेमाल किया है, जिसमें कि मैंने लिया हुआ है पचास परसेंट कोकोपीट और उसमें मैंने ऐड किया है तीस परसेंट अपने गार्डन की पुरानी मिट्टी और बीस परसेंट यहाँ पर मैं यूज कर रहा हूँ बोन मील। ये एक स्लो रिलीजिंग ऑर्गेनिक फर्टिलाइजर है। इसकी जगह पे आप गोबर की खाद या वर्मी कंपोस्ट का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये सारी ऑर्गेनिक फर्टिलाइजर अगर आपको परचेज करनी है तो आप मेरी वेबसाइट W W W dot Paudha Bazaar dot com पर भी जाकर इसका ऑर्डर कर सकते हैं। अब हम बॉटल को ऊपर से प्लास्टिक की हेल्प से बांध लेंगे और याद रखिए कि आप थोड़ी सी मजबूत रस्सी का इस्तेमाल करें, अदरवाइज क्योंकि यहाँ से इसको अगले तीन से चार महीने स्पेंड करने हैं, तो मैं आपको यही सजेशन दूंगा कि आप मजबूत रस्सी का इस्तेमाल करें ताकि आने वाले टाइम में जब आपके इस पॉट का वेट बढ़े, इसमें जब प्लांट हमारा ग्रो करेगा, उसमें टमाटर आएंगे तो ये टूटे नहीं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने ये चार प्लास्टिक की रस्सी बांध ली है और इसकी हेल्प से ही हम अपनी इस प्लास्टिक की बॉटल को टांगेंगे। तो इस तरीके से हमारा हैंगिंग प्लास्टिक का पॉट बनकर रेडी हो गया है। तो अभी हम अपनी इस बॉटल में पहले थोड़ी सी सॉइल भरेंगे और उसके बाद जो हमने इस बॉटल में होल बनाया है इससे ही हम अपने पौधे को इसमें लगा देंगे। और अब इसके बाद हम अपने इस पॉट को ऑलमोस्ट 80% सॉइल से कवर कर देंगे। और सेम इसी मेथड से हम अपनी इस दूसरी बॉटल में एक और YellowGrapeTomato को ग्रो करेंगे। तो अब हमारा प्रोसेस हो गया है कंप्लीट और अब हम इसमें देंगे थोड़ा सा पानी और इसके बाद हम इसको अगले पाँच से छः दिन तक रखेंगे पार्शियली शेडेड एरिया में, जहां मॉर्निंग और इवनिंग की डेढ़ से दो घंटे की डायरेक्ट सनलाइट आती हो और डे टाइम में सनलाइट का रिफ्लेक्शन आता हो। और उसके बाद हम अपनी इन बॉटल को शिफ्ट कर देंगे डायरेक्ट सनलाइट में और इंश्योर करेंगे कि इनको दिन की कम से कम पाँच से छः घंटे की डायरेक्ट सनलाइट मिलनी चाहिए। लेकिन याद रहे कि आप इसको तभी ट्राई करें जब आपके एरिया का वेदर टेम्परेचर 25 डिग्री सेल्सियस के नीचे चल रहा है। अगर आपने इसको गर्मी में ट्राई किया तो आपको कोई भी रिजल्ट नहीं मिलेगा और आपके ये पौधे भी खराब हो जाएंगे। तो मिलते हैं कुछ दिनों के बाद और देखते हैं इसका आगे का अपडेट। तो दोस्तों ये है रिजल्ट 38 डेज के बाद का और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मेरे पौधे काफी हेल्दी तरीके से ग्रो कर रहे हैं। तो अभी हम इनकी थोड़ी सी लीफ प्रूनिंग करेंगे और उसके बाद हम इसको इस सेलो टेप की हेल्प से थोड़ा सा सपोर्ट दे देंगे। ये प्रोसेस दोस्तों करना बहुत इंपॉर्टेंट है और इस स्टेज पर ही आप करिए जब आप अपने पौधे को ट्रांसप्लांट कर देते हैं। 25, 30, 35 दिन के बाद जब वो ग्रोथ स्टार्ट कर देता है तो उसको सही डायरेक्शन में आपको अपवर्ड डायरेक्शन में सपोर्ट देने की जरूरत है, अदरवाइज तेज हवा से आपके ये पौधे गिर सकते हैं और डैमेज हो सकते हैं। तो यहाँ पर सेलो टेप की हेल्प से मैंने इसको सपोर्ट दे दिया है। इसकी जगह पे आप कॉटन की रस्सी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इस प्रोसेस को करने से अब हमारा पौधा एकदम स्ट्रेट ऊपर की तरफ जाएगा और तेज हवा चलने पर भी हमारे ये पौधे के टूटने के चांस नहीं के बराबर होंगे। तो दोस्तों ये है रिजल्ट 52 डेज के बाद का। ट्रांसप्लांट किए हुए बावन दिन हो गए हैं पूरे और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मेरे ये टमाटर के पौधे बहुत ही अच्छी तरीके से ग्रो कर रहे हैं। यहाँ पर मैंने दो और अलग वैरायटी के भी टमाटर इस बॉटल में लगाए हुए हैं, जिसका वीडियो मैं आपको आने वाले टाइम में शेयर करूंगा। तो अब हमको जो सबसे इंपॉर्टेंट काम करना है वो ये करना है कि हमारे पास स्पेस बहुत ज़्यादा लिमिटेड है और हम चाहते हैं कि हमारे प्लांट में ढेर सारे फूल और फल आएँ, तो इसलिए अब हम इनकी लीफ प्रूनिंग कर देंगे। जितनी भी आपके प्लांट में बड़ी-बड़ी लीफ हैं, जो पुरानी लीफ है, हम उनको कट कर देंगे। उनको काटने से सबसे बड़ा बेनिफिट ये होगा कि आपका पौधा इन्फेक्ट नहीं होगा, पहली चीज़। और दूसरी चीज़ ये है कि इसकी वजह से आपके पौधे में ढेर सारी कलियां और फिर उसके बाद वो फ्रूट्स में ज़्यादा से ज़्यादा कन्वर्ट हो जाएंगी। ऐसा करना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि हमारे पास एरिया बहुत छोटा है, हमने यहाँ पर सिर्फ पाँच लीटर की प्लास्टिक की बॉटल का इस्तेमाल किया है, तो इसलिए ये प्रोसेस करने से आपको ज़्यादा अच्छा रिजल्ट देगा। तो इसलिए आप देख सकते हैं कि मैंने ऑलमोस्ट अपने जो भी टमाटर के पौधे हैं उन सब की लीफ प्रून कर दी है, खाली टॉप पे तीन से चार चार पत्तियां छोड़ी हैं और बाकी नीचे और साइड की सारी लीफ मैंने यहाँ पर प्रून कर दी हैं। और यहाँ पर आप एक चीज ये भी देख सकते हैं कि मेरे इस पौधे में अब कलियां भी आने लगी हैं। तो मैं हमेशा अपने हर वीडियोस में बोलता हूँ कि जब आपका प्लांट ग्रो करना स्टार्ट कर देता है और उसमें कलियां आने लगती हैं तो उस टाइम से आपको हर पंद्रह से बीस दिन पे अपने प्लांट को बदल बदल कर फर्टिलाइजर देनी होती है। फर्टिलाइजर के रूप में आप यहाँ पर बोन मील, फिश मील, गोबर की खाद, सरसों खली, नीम खली, वर्मी कंपोस्ट, ये सारी ऑर्गेनिक फर्टिलाइजर का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये है रिजल्ट 86 डेज के बाद का। और यहाँ पर अभी आप देख सकते हैं कि मेरे ये येलो ग्रेप्स टोमेटो में काफी ढेर सारे टोमेटो आ गए हैं और कुछ-कुछ पकना भी स्टार्ट कर दिया है। इस टाइम पे अब मेरे एरिया का वेदर टेम्परेचर 30 डिग्री सेल्सियस के ऊपर जाने लगा है दिन का टेम्परेचर, इसलिए मैंने इनको डायरेक्टली सनलाइट से हटा दिया है, क्योंकि मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में ही बोल दिया था कि अगर आपके एरिया का वेदर टेम्परेचर 25 डिग्री सेल्सियस के ऊपर चल रहा है तो आप इस मेथड को ट्राई ना करें। तो क्योंकि यहाँ पर अब गर्मी बढ़ने लगी है तो इसलिए आप अपने इन हैंगिंग पॉट को पार्शियली शेडेड एरिया में रख दें, जहां पर कि आपकी इस बॉटल को डायरेक्टली सनलाइट नहीं लगनी चाहिए, अदरवाइज आपके ये पौधे ज्यादा हीट होने की वजह से खराब हो जाएंगे। तो ये है फाइनल रिजल्ट 95 डेज के बाद का। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि cherry tomato, tomato बाउंस, ये सारे मैंने वैरायटीज लगा रखी हैं, जिसका वीडियो मैं आने वाले टाइम में आपके साथ शेयर करूंगा। तो अभी आप ये अपडेट देख सकते हैं, ये है हमारा येलो ग्रेप्स टोमेटो का। काफी ढेर सारे ये टोमेटो पक गए हैं और अभी ये राइट टाइम है कि हम इनकी हार्वेस्टिंग भी कर लें। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ऊपर मैंने कपड़े से कवर कर दिया ताकि इनको डायरेक्टली सनलाइट ना मिले, अदरवाइज हमारे ये पौधे खराब हो जाएंगे। तो ऊपर कपड़े लगाने से इनको छन के इनडायरेक्ट सनलाइट मिल रही है, जो कि इनके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है।
यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों बंचेस में टमाटर आए हैं। जिस तरीके का ये पाँच लीटर का प्लास्टिक का पॉट था उसके हिसाब से बहुत अच्छा रिजल्ट मिला है। मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर मैंने किसी भी तरीके के पेस्टिसाइड का इस्तेमाल नहीं किया है, पूरी तरीके से ही इनको मैंने ऑर्गेनिक ग्रो किया है। और मैं आपको भी यही सजेस्ट करूंगा कि आप ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र का ही इस्तेमाल करें, किसी भी तरीके की इनऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र का इस्तेमाल अपने टेरेस गार्डन में बिल्कुल भी ना करें। तो इस तरीके से आप भी अपने घर में, घर की दीवार पर, अपने घर की बालकनी पर बहुत कम स्पेस में ग्रो कर सकते हैं टमाटर के पौधे को अपने घर में बेकार पड़ी हुई प्लास्टिक की बॉटल्स में बहुत ही आसान तरीके से।
तो उम्मीद करता हूं दोस्तों कि आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा। तो आप में से जो भी पहली बार मेरा चैनल देख रहा है तो प्लीज रेड कलर वाले सब्सक्राइब बटन को क्लिक करें और मेरे वीडियो को सबसे पहले अपडेट पाने के लिए बेल वाले बटन को क्लिक करना बिल्कुल मत भूलें। कमेंट करके जरूर बताइए कि इस वीडियो में आपको सबसे अच्छी चीज क्या लगी। तो लाइक करो, सब्सक्राइब करो और शेयर करो हमारा अपना चैनल OurGreenPlanet. फिर मिलूंगा आपको अगले नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।